नमस्कार, CNEWS Bharat में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ ऋचा सिंह। नीतीश बाबू के Bihar में बारिश क्या शुरू हुई, मानो पुलों के गिरने का सिलसिला ही शुरू हो गया है। जी हां, Bihar में एक के बाद एक पुल जमींदोज होते जा रहे हैं। वे बीते अठारह दिनों में बारह पुल गिर चुके हैं। अगर छोटे मोटे पुलों को मिलाकर देखें तो एक दिन में ही पांच पुल गिर गए हैं। इसके बाद से प्रदेश की नीतीश सरकार पर सवाल उठने लगे हैं। हर दिन गिरते हुए पुल भ्रष्टाचार की पोल खोल रहे हैं और ये कोई पहली बार नहीं है। Bihar में हर साल बारिश आते ही पुलों के गिरने का सिलसिला शुरू हो जाता है, लेकिन उसके बाद भी सरकार इसको लेकर कोई काम नहीं कर रही है। देखिए ये पूरी रिपोर्ट। Bihar में पिछले कुछ दिनों में एक खबर बार बार आ रही है, वो है पुल गिरने की न्यूज। दरअसल Bihar में पिछले अठारह दिनों में बारह पुल गिर चुके हैं। इस साल Bihar में पुल गिरने का सिलसिला अठारह जून से शुरू हुआ था, जब सबसे पहले अररिया जिले में सिकटी प्रखंड में एक पुल गिरा था। इसके बाद पुल गिरने का सिलसिला शुरू हो गया और एक पखवाड़े में करीब दस पुल गिर गए। अगर छोटे मोटे पुलों को मिलाकर देखें तो तीन जुलाई को तो एक दिन में ही पांच पुल गिर गए। वैसे ऐसा नहीं है कि इस बार कुछ अलग है और पुल गिर रहे हैं। Bihar में हर साल बारिश के आते ही पुलों के गिरने का सिलसिला शुरू हो जाता है। उसके बाद भी प्रदेश सरकार इसके बचाव के लिए कोई ठोस कदम नहीं उठाती। वहीं अब इसको लेकर काफी राजनीति भी हो रही है। मुख्यमंत्री Nitish Kumar और पीएम नरेंद्र मोदी पर नेता प्रतिपक्ष Tejaswi yadav लगातार हमले कर रहे हैं और इसे भ्रष्टाचार का नतीजा बता रहे हैं। देखा जाए तो Bihar में दिन पर दिन एक एक करके सभी पुल भ्रष्टाचार की भेंट चढ़ रहे हैं और सरकार हाथ पर हाथ धरे बैठी है। इस कारण पुलों की सही देखभाल नहीं हो पा रही है। विवादों के बाद भी Bihar में पुलों का रखरखाव बेहतर ढंग से नहीं हो पा रहा है। पटना में आर डब्ल्यू डी और आर सी डी के पुल पुलियों और क्लवर्ट की संख्या तीन हजार तीन सौ नवासी है, लेकिन इसे रखरखाव को लेकर क्या करना चाहिए इसके लिए कोई नीति नहीं है। यानी Bihar में पुलों का रखरखाव सिर्फ भगवान के भरोसे है। फिलहाल इस खास रिपोर्ट में बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों की जानकारी के लिए जुड़े रहिए CNEWS Bharat के साथ। हर खबर आपके साथ, आपके हाथ।